हेलो प्यारे प्यारे व्यूज़ तो आज हम बना रहे हैं baingan Ka bharta। बैंगन और मटर का भरता बना रहे हैं। ना तो हमें बैंगन को बॉईल करना है और ना ही भूनना है। बिना तामझाम के हम baingan Ka bharta बना के झटपट से तैयार करेंगे। और baingan Ka bharta बनाने में मात्र दस मिनट लगेंगे। दस मिनट में baingan Ka bharta बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए देखिए मैंने बैंगन लिए हैं, छोटे हैं ये कुछ इस तरह के हैं और ये बिल्कुल छोटे भी बैंगन हैं इस तरह के। आप किसी साइज़ के भी ले लीजिए। Baingan Ka bharta बनाने के लिए हमें इसे बॉईल नहीं करना है तो ये आप किसी भी साइज़ के ले सकते हैं। अब ले लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर डाल देते हैं सरसों का तेल। ऑयल को गर्म होने के बाद में हम डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा, एक इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ बारीक कट करके डाल देते हैं। और मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली हैं, ये तीखी वाली हरी मिर्च है, इनको भी बारीक कट करके डाल देते हैं। और मैंने हरे प्याज लिए हैं। हरे प्याज का जो सफ़ेद वाला हिस्सा है हम इसे पहले डाल देते हैं, जो हरे वाला हिस्सा है उसे बाद में डालेंगे। मिक्स कर देते हैं। हम हल्का सा पिंक कलर होने तक हम इसे पका लेते हैं। तो चलिए तब तक हम बैंगन काट लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह के मैंने बैंगन लिए हैं और इसको इस तरह से कट लगा लेते हैं और इस तरह के छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसे एक चेक कर लीजिए इस तरह से कट के, कट कर करने के बाद में ये इसमें कीड़े वगैरह ना हो। तो ये देखिए जो प्याज है वो मेरी थोड़ी सी ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। आप हल्का सा पिंक कलर हो तब तक ही पकाना है। अब मैंने बैंगन को काट के इसके अंदर डाल दिया है और एक चम्मच ले लिया है नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार लें, जितना नमक मेरे को डालना है सब्जी के अंदर मैंने अभी नमक डाल दिया है। तो एक चम्मच नमक डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। एक मिनट हिला के पकाते हैं और फिर दो मिनट हम इसे ढक के पकाते हैं। तो आप देख सकते हैं जो बैंगन है ये फिफ्टी परसेंट तक सॉफ्ट हो चुके हैं। ये फिफ्टी परसेंट सॉफ्ट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं सॉफ्ट इस तरह से मिक्स कर देते हैं। और अब ले लेते हैं जो बाकी के बचे हुए मसाले हैं। एक चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा पानी ले लेते हैं ताकि ये मिर्ची वगैरह जले ना।
थोड़ा सा देखिए और थोड़ा सा पानी ले लेती हूँ, एक घूँट और पानी ले लेते हैं, यानी कि करीब दो चम्मच आप देख सकते हैं। करीब तीन चम, तीन से चार चम्मच पानी डाला है, जो खाने के लिए हम डेली यूज़ करते हैं, वो तीन से चार चम्मच मैंने पानी डाला है। मिक्स कर देते हैं, ढक के हम इसे पका लेते हैं। करीब दो से तीन मिनट के लिए ढक के पका लेते हैं। तो ये देखिए, मसाले से ऑयल अलग हो गया है, या तब तब तक पकाना है या फिर ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं। आप देख सकते हैं बैंगन अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। हम इसे थोड़ा थोड़ा मैश कर देते हैं। हम इसे अब ज़्यादा मैश नहीं करेंगे, ये अब खुद से ही पक जाएँगे। आप देख सकते हैं। अब मैंने डाल दिए थोड़े से हरे मटर और जो मैंने बारीक कट करके प्याज का जो हरा वाला हिस्सा रखा था उसे भी डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इस तरह से हम प्रेस करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और जो दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी मैंने कट करके रखा था उसे भी डाल देते हैं, मिक्स कर देते हैं। और हमें इसमें पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। बस अब ये हमें गैस के मीडियम फ्लेम पे इसे करीब चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। तो मैंने एक बार चेक कर लिया था, चार से पाँच मिनट में ये पका हुआ, पके नहीं थे तो करीब सात मिनट लगे हैं इसे पकाने में। और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देते हैं। ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है और एक मिनट के लिए हम इस तरह से इसे खुला पका लेते हैं। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला वगैरह डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं मटर देखिए अच्छे से फ्रेश हो रहे हैं और मैंने फ्रेश हरे मटर लिए थे। इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं रहा है और पानी इसमें मैंने डाला ही नहीं था, तीन से चार चम्मच पानी डाला है बस, वो भी मसाले के लिए। मिक्स कर देते हैं। एक मिनट ठंडा होने के बाद में हम परोस लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी, देखने में कितनी अच्छी लग रही है सब्ज़ी, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। आप इस तरह से एक बार baingan Ka bharta बना के ट्राई करके ज़रूर देखना और कब बना रहे हो आप ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो अब ले लेते हैं खाली बाउल। तो आप देखिए सब्ज़ी का कलर देखिए, भरते का कलर देखिए अब कितना अच्छा आया है, बहुत ही ज़्यादा देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है और खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। आप इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। आप हरा धनिया का जो फ्लेवर है बैंगन के भरते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हो सके उतना शेयर कीजिए दोस्तों और रिश्तेदारों में। कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव हमारे साथ शेयर ज़रूर करना। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।